हेलो दोस्तों, जब कभी भी हम एक Electric Auto Rickshaw लेने जाते हैं तो Range को ध्यान में रखते हुए एक Electric Auto Rickshaw खरीद लेते हैं, लेकिन बाद में कुछ प्रॉब्लम आती है तो उस Electric Auto Rickshaw के अंदर पता चलता है कि Range के अलावा भी कई सारे चीजों को ध्यान में रख लेना चाहिए था और चेक करके लेना चाहिए था। इसके अलावा भी दोस्तों, कोई भी Electric Auto Rickshaw खरीदने जाते हैं तो तीन से चार लाख रुपए तो हमें पे करना पड़ता है, और जब हम इसी Auto Rickshaw के भरोसे पे इतना पैसा रिटर्न कमाने जाते हैं तो कितना मेहनत करना पड़ता है, और उस मेहनत के अंदर ये Electric Auto Rickshaw हमारा साथ नहीं देती है तो बहुत परेशानी उठाना पड़ता है। तो इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे एक Electric Auto Rickshaw खरीदने जाते हैं तो किन चीजों को हम ध्यान में रख लेना चाहिए और किन चीजों को चेक करके एक नई Electric Auto Rickshaw खरीदना चाहिए। एक तरह से ये वीडियो आपको electric auto rickshaw buying guide के जैसे समझ लीजिए। इस वीडियो के अंदर ज्यादा टेक्निकल टर्म्स के अंदर नहीं घुसते हैं, जैसे कि बैटरी किस मटेरियल से बनी है और मोटर किस बैंडिंग से बनी हुई है, ये सब के बारे में नहीं जानेंगे। लेकिन इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे सिंपल एंड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो हमें खरीदने से पहले चेक करना चाहिए, उनके बारे में जानेंगे। उन पॉइंट्स के बारे में जानने से पहले Shabu Wheels में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर चैनल में पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर करना मत भूलिए, और कोई भी Electric Auto Rickshaw के बारे में पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करना मत भूलिए। तो चलिए बिना देरी करते हुए उन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जान लेते हैं। तो शुरुआत करते हैं बिल्ड क्वालिटी से। बिल्ड क्वालिटी के अंदर अलग अलग कंपनी अलग अलग मटेरियल को यूज कर रही है अपने Electric Auto Rickshaw की बॉडी पैनल बनाने के लिए, लेकिन मेटल से बनी हुई जो बॉडी होती है वो ज्यादा फायदेमंद होती है फिलहाल इंडियन मार्केट के हिसाब से। अगर हम फाइबर और डीसीपीडी पैनल से बने हुए मटेरियल की Auto Rickshaw देखेंगे तो उसके अंदर भी कंपनी की तरफ से बताया जाता है कि रेस्ट प्रूफ है और फायर प्रूफ है, तो इस तरह के काफी सारे ऑप्शंस आपको अवेलेबल है। लेकिन मेटल से बनी हुई बॉडी के अंदर एक फायदा ये होता है कि अगर आपको Auto Rickshaw को कभी ना कहीं कहीं पे धक्का लग जाता है तो उसका जो रिपेयर है आपको कम खर्चे में लोकल स्टोर के अंदर ही बन जाता है। जैसे कि वेल्डिंग, कहीं पे भी वेल्डिंग मशीन होती है तो वहां पे जाके आप अपने Auto Rickshaw की रिपेयर करा सकते हैं। इसके अलावा भी लाइफ खत्म होने के बाद, आपकी Electric Auto Rickshaw की लाइफ खत्म होने के बाद भी आप उस मेटल से बनी हुई Auto Rickshaw को बेच देते हैं तो कुछ ना कुछ अमाउंट आपको रिटर्न मिलता है। लेकिन फाइबर और डीसीपीडी के पैनल का जो रिपेयर है वो अभी लोकल स्टोर के अंदर अवेलेबल नहीं है और पता नहीं प्राइस क्या होने वाला है, और उसकी लाइफ जब खत्म होती है तो उसको बेचने के बाद आपको क्या अमाउंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Speed के मामले में इंडियन मार्केट के अंदर passenger auto rickshaw L five M और cargo auto rickshaw L five N category में लॉन्च होते हैं। इन कैटेगरी के अंदर लॉन्च होने वाली Auto Rickshaw की जो टॉप Speed है वो आपको 50 किलोमीटर पर आवर की Speed दी जाती है। तो इस Speed के ऊपर आपको कंपनी Auto Rickshaw प्रोवाइड कर रही है तो आप उसको एक बार चेक कर लीजिए, क्योंकि कम Speed होती है तो और कम हो जाती है। अगर कोई कंपनी आपको 45 किलोमीटर पर आवर की Speed प्रोवाइड कर रही है तो आप पैसेंजर को बिठा के लोड डाल के और कम Speed जाते हैं, उस तरह से Speed घट जाती है। तो आपको ज्यादा से ज्यादा Speed वाली Auto Rickshaw लेना के लिए प्रिपेयर कर लीजिए। Speed के अलावा भी Range के मामले में कंपनी आपको ज्यादा से ज्यादा नंबर बताने की कोशिश करती है। तो आपको कभी भी Range देखेंगे तो आपको वहां पे ए आर ए आई सर्टिफाइड Range नहीं देखना है। आपको इसके अलावा रियल वर्ल्ड Range या टिपिकल ड्राइविंग Range या ऑन रोड ड्राइविंग रेंज, इस तरह के ऑप्शन दिखते हैं तो वो ड्राइविंग रेंज को प्रिपेयर करना चाहिए। सर्टिफाइड रेंज के अलावा बाकी के रेंज आपको वहां पे नहीं दिखाई दे रहे हैं तो आप ये ध्यान में रख लीजिए, सर्टिफाइड रेंज से भी 50 से 60 किलोमीटर की कम उम्मीद रखिए। जैसे कि आपको 200 किलोमीटर का A R I certified range मिल रहा है तो आपको वहां पे उम्मीद करना चाहिए कि रियल वर्ल्ड रेंज जो है वह आपको 140 या 130 तक मिल सकता है। ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं कीजिए और इस बात को भी आप हमेशा चेक कर लीजिए। और रेंज के मामले में ये पॉइंट्स को जरूर याद रख लेना। आप अपने Auto Rickshaw में ज्यादा से ज्यादा लोड डाल रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा पैसेंजर को बिठा रहे हैं तो आपको Torque की ज्यादा जरूरत होती है। Torque के मामले में नॉर्मल जो आईसी इंजन के Auto Rickshaw होते हैं उसके अंदर हमें गियरिंग सिस्टम मिलता है, क्लच सिस्टम मिलता है। अगर आप कंपनी बताई हुई लोड से भी ज्यादा लोड पे डाल देते हैं या ज्यादा पैसेंजर आप बिठा देते हैं तो आपके कंट्रोल में क्लच होता है, तो फर्स्ट गियर के अंदर आपको ज्यादा Torque मिलता है तो आप फर्स्ट गियर डाल के मूव करने की कोशिश करते रहते हैं, तो वहां पे हमारे कंट्रोल में होता है आईसी इंजन के Auto Rickshaw में। लेकिन Electric Auto Rickshaw में आपको ऑटोमेटिक मिल जाता है, तो यहाँ पे जो कंपनी बताती है Torque वही Torque आपको काम में मिलने वाला है, ना कि आप कंट्रोल कर सकते हैं Torque को। तो इसीलिए ज्यादा से ज्यादा Torque देने वाली Auto Rickshaw को आप प्रिपेयर कर दीजिए। Torque के अलावा आपके Auto Rickshaw के अंदर ग्रेडेबिलिटी भी मैटर करती है और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि अगर आप एक इलेक्ट्रिक कार्गो Auto Rickshaw ले रहे हैं तो Torque के तो आपके कंट्रोल में नहीं होगा और ग्रेडेबिलिटी भी आपके कंट्रोल में नहीं होगी। और कंपनी की तरफ से बताया जाता है कि उसके अंदर पेलोड कैपेसिटी 500 केजी का है, लेकिन आप डाला है 600 700 उसके अंदर पेलोड कैपेसिटी डालें और आपको चढ़ना है फ्लाईओवर, तो आपको ग्रेडेबिलिटी ज्यादा नहीं है आपके Auto Rickshaw में तो आप फ्लाईओवर चढ़ नहीं पाएंगे, तो उस टाइम में आपको आपका लोड खाली करना पड़ता है। तो इसीलिए आपको ज्यादा से ज्यादा ग्रेडेबिलिटी और ज्यादा से ज्यादा Torque होगा तो आप आपके Auto Rickshaw के अंदर ज्यादा से ज्यादा लोड डाल सकते हैं। एक तरह से ग्रेडेबिलिटी को भी कंपनी दो तरह से बताती है, एक होता है डिग्री और एक होता है परसेंटेज। इन दोनों के अंदर भी आपको कंपनी ज्यादा जो नंबर होता है उसी को बताने की कोशिश करती है। जैसे कि परसेंटेज जो है वो ज्यादा नंबर वाला होता है और डिग्री जो है वो एक्चुअल में काम करता है वो कम नंबर होता है। जैसे कि ओवरऑल अगर डिग्री में देखे जाए तो 45 डिग्री जो है वो परसेंटेज में 100% होता है, तो आपको ज्यादा परसेंटेज बता रहा है तो उसको आप कैलकुलेट कर दीजिए 45 से, तो आपको डिग्री के अंदर 11 से 12 डिग्री का ग्रेडेबिलिटी कंपलसरी चेक कर लीजिए। हर एक Auto Rickshaw के अंदर आजकल मिल रहा है, लेकिन ये जो 11 12 का जो डिग्री है उसी के अंदर लीजिए, उससे कम होगा तो अगर आप कार्गो Auto Rickshaw ले रहे हैं तो प्रिपेयर मत कीजिए, अगर passenger Auto Rickshaw ले रहे हैं तो चल जाएगा, क्योंकि passenger Auto Rickshaw के अंदर ज्यादा लोड नहीं रहता है तो एक तरह से चल ही जाएगा। बैटरी कूलिंग सिस्टम भी एक तरह से फायदेमंद होगा आपको अगर आपके Electric Auto Rickshaw के अंदर दिया जा रहा है तो। जैसे कि कंपनी एक जगह एक प्लांट पे मैन्युफैक्चरिंग करती है, जैसे कि आपको कंपनी अगर दिल्ली के अंदर मैन्युफैक्चरिंग कर रही है तो आपको पैन इंडिया वो Electric Auto Rickshaw अवेलेबल होता है। जैसे कि अपने इंडिया के अंदर अलग अलग स्टेट के अंदर अलग अलग टेम्परेचर रहता है। अगर ज्यादा आपके स्टेट के अंदर धूप मार रही है तो समर सीजन है तो आपके Auto Rickshaw ज्यादा हीट होगी, तो बैटरी जब हीट होगी तो रिसेंटली आप देखे होंगे पिछले साल ज्यादा ब्लास्टेस हुए हैं। अगर आपको Electric Auto Rickshaw के अंदर बैटरी कूलिंग सिस्टम मिलती है तो आपको आपके बैटरी को कूलिंग होते रहती है, जितना भी धूप होगा तो वहां पे आपको कूलिंग सिस्टम काम करके आपके बैटरी को हमेशा ठंडा रखने की कोशिश करता है। तो ये एक तरफ से फायदेमंद ही है, एक्सटर्नल समझिए। अगर ये ऑप्शन नहीं दे रही है कंपनी, इसके अलावा अगर कंपनी अच्छे से ऑप्टिमाइज करी है बैटरी को, कूलिंग के लिए, तो वो भी एक एक्सटर्नल ऑप्शन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपके Auto Rickshaw के अंदर बैटरी कूलिंग सिस्टम का कोई ऑप्शन दे रहा है तो वो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, उसको देखना मत भूलिए। अगर आप Electric Auto Rickshaw ले रहे हैं तो आप पानी से डरते होंगे। अगर बरसात में अगर पानी ज्यादा होगा तो आपके मोटर या बैटरी के अंदर पानी जाएगा तो दोनों भी जलने के चांसेस होते हैं। तो आप एक बार चेक कर लीजिए कि आपकी मोटर और बैटरी IP67 rated है कि नहीं। अगर आपको वहां पे नहीं बता रहा है तो आप उन सेल्स पर्सन से या उस कंपनी की जो भी सेल कर रहा है उससे पूछ लीजिए, क्योंकि अगर हम वारंटी पे जाते हैं तो ये चीज आपको काम आती है। हम वारंटी की बात कर ही लिए हैं तो वारंटी भी चेक करना जरूरी है। मोटर के ऊपर और बैटरी के ऊपर कितना वारंटी प्रोवाइड कर रहे हैं, कितना साल का वारंटी प्रोवाइड कर रहे हैं और कितना किलोमीटर पे आपको वारंटी प्रोवाइड कर रहे हैं, ये भी पूछ लेना। और कौन से टर्म्स अप्लाई करते हैं वारंटी के लिए और कौन से नहीं करते हैं। जैसे कि आपको वाटर गिर के आपका शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो वो वारंटी कवर करते हैं या नहीं करते हैं, इस तरह के कुछ कंडीशंस होते हैं, उसको भी जरूर चेक कर लेना। इसके अलावा चार्जर के लिए भी आप वारंटी पूछ लेना, क्योंकि कुछ कंपनी होती है वारंटी तो आपको बैटरी के ऊपर तीन साल मिल जाएगी ऐसे बता देती है। आप क्या सोचते हैं चलो वारंटी तीन साल मिल गई है, लेकिन जब आपका चार्जर जल जाता है तो आप जाते हैं तो बताते हैं तो ये तो वारंटी में नहीं आता है, ये तो आपको इसका चार्ज करना पड़ता है, तो उसका चार्ज पे करना पड़ता है। इसके लिए चार्जेस जो होते हैं वो ज्यादा होते हैं, हाई कास्ट होते हैं, तो वो भी एक बार चेक कर लीजिए वहां पे जो आपको डॉक्यूमेंट दिया जाता है उसके अंदर चार्जर भी कवर है या नहीं। इस तरह के वारंटी के कंडीशंस आप जरूर चेक कर लीजिए। कंपनी से आपको तीन साल की वारंटी मोटर बैटरी चार्जर पे तो मिल जाता है, तो एक और आइटम होता है उसके ऊपर भी वारंटी आप चेक कर लेना, BMS. BMS battery management system, ये एक तरह से आपके Electric Auto Rickshaw का हार्ट होता है। इसके ऊपर भी आपको कंपनी से कितना वारंटी मिल रहा है इसको भी चेक कर लीजिए, क्योंकि अगर बीएमएस खराब हो जाता है तो आपकी Auto Rickshaw थोड़ा सा भी मूव नहीं करेगी। बैटरी से मोटर को करंट पहुंचाने का काम और बैटरी को टेम्परेचर, मोटर का टेम्परेचर सब कुछ कंट्रोल बीएमएस करता है। तो इसके लिए आप बीएमएस के ऊपर भी वारंटी पूछ लीजिए, उसके ऊपर टर्म्स एंड कंडीशन क्या होंगे उसको भी जरूर पूछ लेना कंपनी से। अभी तक जितने भी ऑप्शन बताए हैं वो सब कुछ कंपनी प्रोवाइड कर रही है, तो आप ये भी ध्यान में रख लीजिए कि आफ्टर सेल्स एंड सर्विस ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है हर एक कस्टमर के लिए, क्योंकि अगर आप एक बार प्रोडक्ट खरीद लेते हैं उसके बाद कंपनी का रिस्पांस नहीं होता है आपको, तो आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। कुछ भी रिपेयर आ जाता है तो बस चक्कर काटते रहना पड़ता है, ऑफिस के गोल आ जाओ, कल आओ, परसों आओ, और सर्विस को जाते हैं तो रिस्पांस नहीं मिलता है। ये सब बहुत दिक्कतें आती हैं, तो इनको भी ध्यान में रख लेना कौन सी कंपनी आपको आफ्टर सेल्स एंड सर्विस अच्छा देती है, तो इसके बारे में जरूर ध्यान में रख लेना। और जो पुराने कस्टमर जो लिए होते हैं उनसे भी एक बार कांटेक्ट कर लेना, क्योंकि एक दो रुपया लगा के आप नहीं ले रहे हैं, दस हजार लगा के नहीं ले रहे हैं, आप तीन से चार लाख रुपए दे रहे हैं एक कंपनी को, तो ये सब करना बेहद जरूरी है आपके लिए। इसके अलावा सपोर्ट, सेल्स एंड सर्विस के अलावा जो सर्विस चार्जेस होते हैं उसके बारे में भी पूछ लीजिए। पहले कंपनी आपको Electric Auto Rickshaw सेल करने के लिए कुछ भी बोलती है, ये सर्विस फ्री होगा, ये सर्विस फ्री होगा, ये वारंटी में आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा, लेकिन हम खरीद लेते हैं और हमें सर्विस पे जाते हैं एक बार सर्विस कराने के लिए, तो जब चार्जेस होते हैं सब कुछ आपको कलेक्ट कर लेता जाता है। तो उसके बारे में भी ध्यान में रखना, सर्विस का चार्जेस क्या होने वाले हैं, किस पे चार्ज होता है किस पे नहीं होता है, इसके बारे में भी आप ध्यान से कंपनी से पूछ के चेक कर लेना कि कौन सा सर्विस पे कितना चार्ज होगा, कौन सी सर्विस आपको फ्री में मिलने वाली है, सब कुछ ध्यान में रख लेना। क्योंकि आपको नॉर्मल आईसी इंजन जो है वो लोकल स्टोर में बन जाता है, तो आप अगर कंपनी आपको इनकार भी कर देती है तो आपको जाके लोकल स्टोर में बना ले सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आपको बीस हज़ार का खर्चा आता है इंजन पूरा बनाने के लिए, उससे अलावा कुछ भी ज़्यादा खर्चा नहीं आता। लेकिन इलेक्ट्रिक का जो मामला होता है वो बाहर लोकल में कोई नहीं करते हैं। अगर बाहर लोकल में कोई हाथ भी लगाएगा तो वारंटी नहीं आती है कंपनी की तरफ से। तो इसके लिए वारंटी के मामले में, सेल्स एंड सर्विस के मामले में और चार्जेस के बारे में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और फिर फिर बोल रहा हूं मैं, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये ये पॉइंट्स आपको चेक करके ही लेना। ये थे सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हर एक Electric Auto Rickshaw के अंदर आपको चेक करना है। और दो बोनस पॉइंट बताता हूँ। फास्ट चार्जिंग का जो भी ऑप्शन मिलता है या स्वैपिंग बैटरी का ऑप्शन मिलता है आपको Electric Auto Rickshaw के अंदर, तो उसके अंदर आप ये बात ध्यान में रख लेना कि चार्जेस कितने होने हैं। आपको फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन तो दिया जा रहा है, लेकिन आप जब चार्ज करने जाते हैं तो ज्यादा पैसा कलेक्ट किया जाता है, तो आपको फायदा ही नहीं होगा। तो इसीलिए वो चार्जेस भी ध्यान में रखना है। और स्वैपिंग बैटरी का जो ऑप्शन होता है उसके अंदर चार्जेस कितने होने वाले हैं उसको बारे में भी ध्यान में रख लेना है। इसके अलावा बैटरी के ऊपर आपको कंपनी की तरफ से बाईबैक गारंटी दिए जा रही है तो वो बहुत ही अच्छा है, सोने पे सुहागा जैसा समझ लीजिए। क्योंकि बैटरी का जब लाइफ टाइम खत्म हो जाएगा तो कंपनी की तरफ से ही आपको वो बैटरी का जितना भी दाम होता है वो लगा के आपकी बैटरी खरीद लेते हैं और दूसरी नई बैटरी आपको डिस्काउंट में प्रोवाइड भी कर देते हैं। तो ये भी बात आपको ध्यान में रख लेना है। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। जब कभी भी आप Electric Auto Rickshaw खरीदने जाते हैं तो इन पॉइंट को ध्यान में रख लेना और एक बार जरूर चेक कर लेना। इसके अलावा भी अगर आप टेक्निकल पर्सपेक्टिव से जानना चाहते हैं, जैसे कि बैटरी की जो मटेरियल होती है वो कौन सी बेस्ट होती है, मोटर कौन सी बेस्ट होती है, कितना आरपीएम बेस्ट होता है, इस सभी के बारे में तो आप नीचे जरूर कमेंट करना। एक टेक्निकल पर्सपेक्टिव से एक अलग ही वीडियो लेके आने की कोशिश करूंगा। इसके अलावा भी दोस्तों हर एक Electric Auto Rickshaw के टेक्निकल स्पेसिफिकेशन, ये सब स्पेसिफिकेशन आप रेगुलरली जाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि daily Electric Auto Rickshaw के Videos आपको मिलते रहेंगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। और मिलते हैं एक और नए Electric Auto Rickshaw के वीडियो में। Until then bye bye and see you soon.